दोस्तों, आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आते रहे हैं कि हमें फोटोकॉपियर मशीन चाहिए। बजट कम है लेकिन photocopy का काम ज्यादा है, बहुत ज्यादा बजट नहीं है, लेकिन प्रोफेशनल हमको मशीन चाहिए, क्योंकि प्रोफेशनल मशीन से हमें photocopy करना है। स्टेशनरी की दुकान है आपकी या फिर किसी भी तहसील वगैरह के पास आपका Shop है, आपका घर है, आप चाहते हैं कि अपना जो भी बिजनेस है उसके अंदर हम लोग थोड़ा सा photocopy का काम करके हम अपने इनकम को और बढ़ा सकें, लेकिन बजट बहुत ज़्यादा नहीं है, तो कम से कम प्राइस में कौन सा मशीन लिया जा सकता है, इसके बारे में कमेंट हमेशा आते रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं ऐसे चार मशीन के बारे में बताने वाला हूं, चारों के बारे में समझ करके जाएं, उनमें से आप कोई भी बाय कर सकते हैं अपने बजट के हिसाब से। बहुत अच्छे मशीन हैं और ये मार्केट में चल रहे हैं, सब ये बिके हुए हैं और बहुत अच्छे परफॉर्मेंस ये दे रहे हैं। समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें, वीडियो को लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें, कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही मैं वीडियो लेकर के आता हूं। आइए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले बजट रेंज के अंदर अड़तीस से चालीस हजार रुपये अगर आप खर्च कर सकते हैं तो इस रेंज के अंदर दो हमारे पास मशीन ऐसी है जो मार्केट में बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दिखा रही हैं और बहुत अच्छी चल भी रही हैं। जिसके अंदर पहला जो है वो है Kyocera का K Y O M twenty forty D N यानी बीस चालीस डी एन। ये अड़तीस हजार नौ सौ निन्यानवे आज का प्राइस है, लेकिन अड़तीस से चालीस हजार के बीच में हमेशा वेरिएशन रहता है। बाकी इसके स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो ये मोनोक्रोम मल्टीफंक्शन ए फोर के लिए ये जो है photocopy है जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देती है। स्पीड की बात करें तो 40 पेज पर मिनट जो है ये आपको ए फोर का निकाल करके दे देती है। वार्म अप का टाइम जो है 70 सेकेंड का होता है, यानी कि जब आप इसको स्टार्ट करेंगे तो गर्म होने के लिए 17 सेकेंड का टाइम चाहिए, ये भी बहुत अच्छा है। पावर कंजप्शन की बात करें तो आपको पता है ये जो बड़ी मशीनें होती हैं इनका पावर कंजप्शन ज़्यादा होता है, तो इसका जिस वक्त आप कॉपी कर रहे हैं, प्रिंटिंग कर रहे हैं, उस वक्त 661 वाट का ये जो है इसका पावर कंजप्शन होगा, लोड होगा। जिस वक्त ये रेडी मोड में है उस वक्त सिर्फ जो है 21 वाट का लोड ले रखेगा, स्लिप मोड में जो है ये 1 वाट का लोड लेगा। इस तरीके से इसका पावर कंजप्शन है जो कि ठीक ही ठाक है, छोटी मशीन है, क्योंकि 1500-1600 वाट तक की मशीनें आती हैं जो पहले की बड़ी मशीनें होती हैं, दो दो हज़ार वाट की आती हैं, तो उस हिसाब से छोटा मशीन है, पोर्टेबल में ही प्रोफेशनल फोटोकॉपियर मशीन बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है। वन ईयर की वारंटी आती है या फिर वन लाख पेज की वारंटी आती है, जो कि ये भी बहुत अच्छा है। बाकी इसके अलावा इसके अंदर ट्रे के अंदर जो पेपर आएगा उसकी क्वांटिटी की बात करें तो 850 सीट्स इसके अंदर आ जाती है और आउटपुट में जो है आप 150 सीट जो है रख सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। इसके अलावा ड्यूअल स्कैन डॉक्यूमेंट प्रोसेसिंग में आप जो है 50 सीट को रख सकते हैं। इसके अलावा जो है ओरिजिनल पेपर साइज की अगर हम बात करें इस प्रिंटर की तो ए फोर और लीगल साइज ही है। बाकी इसके अंदर बाकी जो फैसिलिटीज है, जूम रेंज की अगर हम बात करें तो माइनस में 100 से 25 परसेंट तक छोटा कर सकते हैं, लार्ज में 100 से 400 तक लार्ज कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी फैसिलिटीज आ जाती है, जो कि इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हमें पड़ती है प्रोफेशनल photocopy करते समय। इसके अलावा इमेज एडजस्टमेंट की अगर हम बात करें तो text plus photo, photo text, map, इन सबको जो है आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, जैसे आपको निकालना है photocopy. इसके अलावा जो है कंटिन्यूअसली आप इसके अंदर एक से लेकर के 999 तक जो है आप इसमें photocopy के लिए अलाउ कर सकते हैं, वो लगातार करता रहेगा। इसके अलावा प्रीसेट मैनेजमेंट की अगर हम इसके अंदर बात करें, ऑलरेडी प्रीसेट दिया हुआ है तो सेवन प्रीसेट दिया हुआ है, बटन को रिड्यूस कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं और फाइव जो है इनलार्ज कर सकते हैं। ऑलरेडी प्रीसेट सेट है, जो भी आपको सही लगे फटाफट दबाइए और जो है आप अपना photocopy कर सकते हैं। बहुत अच्छी फैसिलिटी है। बाकी इसके अलावा डिजिटल कॉपी फीचर की अगर हम बात करें तो स्कैन वन कॉपी मेनी, यानी कि एक बार स्कैन कर लेंगे और बहुत सारे कॉपी को निकालना चाहते हैं, वो इसके अंदर फैसिलिटी मिल जाती है। इलेक्ट्रॉनिक्स और two in one, four in one, ID card copy, priority printing program, continuous scan, auto cassettes changing, copy density control, ये सारे के सारे फीचर्स ये भरा हुआ है, टेंशन मुक्त रखता है आपको। तो इस प्रिंटर को आप बाय कर सकते हैं। बाकी अड़तीस से चालीस हजार के अंदर ही जो दूसरा प्रिंटर है जो मार्केट में बहुत ही ज्यादा बिका हुआ है और अच्छा चलता है, वो है ब्रदर का DCP L fifty six hundred D N. इसका भी प्राइस इस वक्त जो है सैंतीस हजार पाँच सौ है, लेकिन ये भी जो है सैंतीस से लेकर के चालीस हजार के बीच में वेरिएशन में रहता है। बाकी अगर इसके हम फीचर की बात करें तो ये भी मोनोक्रोम लेजर प्रिंटर ही है जैसे कि बाकी सारे होते हैं। डुप्लेक्स प्रिंटिंग है, नेटवर्क से भी जुड़ेगा, नेटवर्क से भी आप इसको जो कनेक्ट कर सकते हैं, डुप्लेक्स प्रिंटिंग करना है वो भी आप कर सकते हैं। टाइप लेजर प्रिंटर ही है। फंक्शन की बात करें तो प्रिंट, स्कैन और कॉपी है। स्पीड की बात करें तो 42 पेज पर मिनट जो है लेटर साइज है और 40 पेज पर मिनट जो है आपका ए फोर साइज है। वारंटी वन ईयर की ऑन साइड आती है। रेजोल्यूशन की बात करें तो 1200 इंटू बारह सौ डीपीआई है। और डबल साइड पेपर टाइप की अगर हम बात करें, डबल साइडेड निकालना है तो उसके लिए प्लेन पेपर ले लेगा, लेटर हेड ले सकता है, कलर पेपर ले सकता है, थिन पेपर, रिसाइकल पेपर ले सकता है। ये सारे पेज को जो है आप डबल साइडेड प्रिंट कर सकते हैं। इसके अलावा इनपुट ट्रे की अगर हम बात करें कि इसके अंदर दो ट्रे आपको देखने को मिल जाएंगे, 500 यानी कि एक सीट पूरी रख सकते हैं। इसके अंदर एक मल्टीपर्पज ट्रे आती है जिसको साइड से आपको पेपर डालना होता है, उसके अंदर जो है आप 50 सीट्स को आप डाल सकते हैं। इसके अलावा जो है एडीएफ के अंदर 70 सीट्स को रख सकते हैं और आउटपुट में 150 सीट्स को जो है आप होल्ड कर सकते हैं। इसके अलावा कॉपी विड्थ की बात करें तो 210 एमएम की कॉपी कर सकता है। मल्टीपल कॉपी के लिए ये वन टू नाइनटी नाइन पेज तक जो है आप इसको ऑर्डर दे सकते हैं।
और बाकी जो है इनलार्ज और रिड्यूस के लिए वही 25 टू 400 तक जो है इसके अंदर भी आपको फैसिलिटीज देखने को मिल जाती है। कनेक्टिविटी के अंदर जो है आप वाईफाई 2.0 हाई स्पीड ले सकते हैं, लाइन के अंदर 10 बाई हंड्रेड का लाइन कनेक्ट इसके अंदर कर सकते हैं। रेजुलेशन की बात करें तो 1200 इंटू बारह डीपीआई का जो है स्कैनर ग्लास में आपको मिल जाएगा रेजुलेशन। और इसके अलावा रेजुलेशन एडीएफ के अंदर आप जो है 600 इंटू सिक्स का डीपीआई मिल जाएगा। पावर सोर्स की बात करें तो वही 220 से 240 वोल्ट का पावर सोर्स है। और कंजप्शन की अगर हम बात करें तो जिस वक्त ये प्रिंट कर रहा है उस वक्त 645 वाट लेगा, 645 वाट लेगा। और रेडी कंडीशन में जो है ये 34 वाट लेगा और स्लिप मोड में 7.5 वाट लेगा और पावर ऑफ पोजीशन में जो है ये 0.04 वाट लेगा। तो ये भी कहीं ना कहीं उसी के आसपास ही है। प्राइस है तो फैसिलिटीज भी कहीं ना कहीं उसी के आसपास है। दोनों में अगर कंपैरिजन करके देखा जाए तो कहीं ना कहीं क्यूसेरा के अंदर जो है आपको फैसिलिटीज थोड़ी सी ज्यादा मिलती है और कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा बिका हुआ भी है। इसके अलावा तीसरे नंबर पर जो आता है वो है कैनन का M F four forty five D W. इसका प्राइस थोड़ा सा बढ़ जाता है, 65 टू 70,000 के अंदर ये आता है। इसके अंदर प्रिंटिंग मेथड जो है वही मोनोक्रोम लेजर बीम प्रिंटिंग ही है। और बाकी स्पीड की बात करें तो 38 पीपीएम इसका है, यानी 38 पेज पर मिनट है। ए फोर साइज और लेटर साइज जो है 40 पेज पर मिनट है। और डबल साइड अगर करते हैं तो 31 पेज पर मिनट का है ए फोर साइज के अंदर और 33 पेज पर मिनट जो है डबल साइडेड में लेटर साइज का है। प्रिंट रेजुलेशन की बात करें तो 600 इंटू सिक्स हंड्रेड डीपीआई का आपको मिलेगा। और print quality with image refinement technology के अंदर अगर आप करते हैं तो 1200 इंटू बारह सौ डीपीआई का आपको इसके अंदर जो है रेजुलेशन मिलने वाला है। वार्म अप टाइम इसका जो है 40 सेकेंड का है, बहुत जल्द रेडी हो जाएगा आपको ये काम करने के लिए। इसके अलावा फर्स्ट टाइम आउट जो है जो पेज निकालेगा ए फोर का 5.5 सेकेंड के अंदर निकालेगा और लेटर साइज में 5.4 सेकेंड के अंदर निकालेगा। रिकवरी टाइम अगर स्लिप मोड में है तो तुरंत रिकवरी में आने में ये जो है 4 सेकेंड लेगा, जो कि बहुत ही कम समय है। और चूंकि ये ऑटो डुप्लेक्स प्रिंटर है, सारी फैसिलिटीज आपको देखने को मिल जाती है। बाकी पेपर साइज की बात करें ऑटो डुप्लेक्स के लिए तो A four size, letter, legal और इंडियन लीगल ये सारे पेज जो है डुप्लेक्स में ले लेगा। प्रिंटिंग मार्जिन की अगर हम बात करें तो 5 एम जो है top bottom left and right चारों तरफ से 5 एम एम का जो है मार्जिन देखने को मिलेगा इसके अंदर। और इसके अलावा यूएसबी से अगर फाइल आप प्रिंट करते हैं तो जो सपोर्ट करेगा वो करेगा जेपीजी को भी सपोर्ट करेगा, टीआईएफएफ को सपोर्ट करेगा और इसके अलावा पीडीएफ को भी सपोर्ट करेगा। पीडीएफ से भी आप डायरेक्ट जो है प्रिंट आउट दे पाएंगे। स्कैन स्पीड की बात करें तो सिंगल साइड में जो है ये 38 इमेज पर मिनट लेगा और ब्लैक एंड व्हाइट के लिए, मोनो के लिए और कलर के लिए वही जो है स्कैनिंग में 13 इमेज पर मिनट जो है स्कैन के लिए कलर के लिए लेगा। टू साइड के अंदर जो है 70 इमेज पर मिनट मोनो के लिए और 26 इमेज पर मिनट जो है कलर के लिए लेगा। तो इस तरीके से जो है स्कैन का है। फैक्स भी है इसके अंदर, फैक्स भी कर सकते हैं। पेपर इनपुट की अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड कैसेट के अंदर जो है 250 सीट आएगी और मल्टीपर्पज जो ट्रे है उसके अंदर 100 सीट आ जाएगी और ऑप्शनल जो ट्रे होता है उसके अंदर 550 सीट आएगी। मैक्सिमम इनपुट कैपेसिटी की बात करें पेपर की तो टोटल पेपर इसके अंदर 900 सीट्स आता है, जो कि बहुत ज्यादा है। इसके अलावा पेपर आउटपुट की अगर हम बात करें तो 150 सीट्स को जो है ये होल्ड करके रख लेगा। इसके अलावा पेपर साइज की बात करें तो A four, B five, A five, A six, letter, legal, इस टाइप के जितने भी सारे पेपर होते हैं आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, ये सारे पेपर को जो है ये सपोर्ट कर लेगा। बाकी डिवाइस मेमोरी की बात करें तो वन जीबी इसके अंदर मिल जाता है। एलसीडी डिस्प्ले मिलता है आपको, W V G A colour LCD 12.7 यानी 12.7 सेंटीमीटर का जो है इसके अंदर टच स्क्रीन मिलता है, जिससे आपको इससे ऑपरेट करना होता है। बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस इसके साथ में आपको मिलने वाला है। टोटल ओवर प्रिंटर की अगर हम वेट की बात करें तो 16.2 केजी इसका वेट है। पावर कंजप्शन की बात करें तो मैक्सिमम जो है इसके अंदर 1350 वाट का जो है पावर कंजप्शन मिलेगा। इसका वाटेज थोड़ा सा ज्यादा है। बाकी ऑपरेटिंग एवरेज जो है इसका 500 वाट के आसपास ही रहता है। स्टैंड बाई के अंदर 9.4 वाट रहेगा, स्लिप के अंदर 0.9 वाट लेगा। इस तरीके से इसका जो है कंजप्शन है। तो इस तरीके से इस प्रिंटर को भी आप बाय कर सकते हैं। पैंसठ से सत्तर हजार के बीच में ये मार्केट में बहुत बिका हुआ है, कहीं ना कहीं बहुत अच्छा प्रिंटर ये भी हो सकता है। लास्ट में अगर बड़ा प्रिंटर चाहिए तो एचपी के अंदर जो है laser jet M F P M seventy two sixty two five D N ये मॉडल आता है। इस मॉडल को बाय कर सकते हैं और इसके अंदर print, scan, copy, fax and wireless option सब कुछ से लेस होता है। ये बड़ा प्रिंटर है। और ये जो है स्पीड की बात करें तो 25 से 30 पेज पर मिनट जो है ब्लैक निकाल करके देगा ए फोर साइज के अंदर। और बाकी जो है एडीएफ के अंदर 100 सीट रख सकते हैं और मल्टीपर्पज जो ट्रे है उसके अंदर भी 100 सीट रख सकते हैं। बाकी ट्रे नंबर 2 के अंदर जो है 520 रख सकते हैं और ट्रे नंबर 3 के अंदर जो है 520 रख सकते हैं। इस तरीके से इसके अंदर जो है आपको 900 साढ़े नौ सौ पेज के आसपास, सीट के आसपास जो है इसके ट्रे के अंदर आप रख सकते हैं। ईथरनेट से कनेक्ट करने के लिए ten by hundred by one thousand आपको जो है स्पीड मिलती है। वन जीबी वाला भी आपको स्पीड मिल जा रही है। बहुत ही फास्ट स्पीड आपको देखने को मिलेगा ऑनलाइन भी काम करने के लिए। बाकी इजी एक्सेस जो है यूएसबी से भी आप कर सकते हैं। ऑटोमेटिक टू साइड प्रिंटिंग इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी जो है 17.8 सेंटीमीटर का इसके अंदर टच स्क्रीन मिलेगा, जिससे आपको इसको ऑपरेट करना होगा। बाकी प्रिंटिंग टाइप लेजर ही है। फंक्शन की प्रिंट कॉपी, रेजुलेशन की बात करें तो 1200 इंटू बारह सौ डीपीआई इसका प्रिंट रेजुलेशन आपको देखने को मिलेगा। वेट की बात करें तो चूंकि बड़ी मशीन है, 60 केजी इसका वेट है। मैक्सिमम सपोर्टेड साइज जो पेपर का है बड़ा से बड़ा ए थ्री तक ये ले लेगा। कॉपी रेजुलेशन की अगर हम बात करें तो 600 इंटू सिक्स हंड्रेड डीपीआई है।
स्क्रीन रेजुलेशन की बात करें तो अड़तालीस सौ इंटू अड़तालीस सौ डी पी आई जो है इसका स्कैनिंग में मिलने वाला है। तो बड़ा प्रिंटर चाहिए तो ये प्रिंटर बाय कर सकते हैं। इसका प्राइस जो है थोड़ा सा महंगा आपको दिखेगा क्योंकि बड़ा प्रिंटर है। इसका प्राइस एक लाख पैंसठ हजार से एक लाख सत्तर हजार तक आता है। तो इस तरीके से जैसा जिसको प्रिंटर चाहिए उस तरीके से बाय कर सकते हैं। अगर प्रोफेशनल photocopy printer चाहिए, photocopy machine चाहिए तो इनमें से कोई सा भी बाय कर सकते हैं, जो कि आज के रेट में भी बहुत अच्छे चल रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।